प्रश्न है, हम अपने दोषों को हमेशा के लिए कैसे दूर कर सकते हैं? कृष्णमूर्ति, आप यह देख सकते हैं कि मन किस प्रकार से सुरक्षित रहना चाहता है। यह किसी प्रकार का व्यवधान नहीं चाहता। यह सदा सदा के लिए पूर्ण रूप से सुरक्षित बना रहना चाहता है। और ऐसा मन जो पूरी तरह से सुरक्षित बना रहना चाहता है, जो हमेशा के लिए अपनी कठिनाइयों को मिटा देना चाहता है, अवश्य ही इसके लिए कोई उपाय खोज लेगा। यह किसी गुरु के पास जाएगा, किसी मत और विश्वास की शरण लेगा। यह किसी आश्रय को खोज लेगा और उसके सहारे रहेगा, उससे बंध जाएगा और इस तरह मन असंवेदनशील, मृत और कलांत जर्जर हो जाएगा। जैसे ही आप कहते हैं, मैं अपनी सारी कठिनाइयों पर सदा सदा के लिए विजय पा लेना चाहता हूँ, आप उन्हें जीत तो लेंगे, परंतु आपकी सारी चेतना, आपका मन मृत हो चुका होगा। हम कठिनाई नहीं चाहते, हम सोच विचार करना नहीं चाहते, हम खोजना, पता लगाना नहीं चाहते। मैं चाहता हूँ कि कोई मुझे बताए कि मुझे क्या करना है। चूँकि मैं नहीं चाहता कि मुझे कठिनाई हो, इसलिए मैं किसी ऐसे व्यक्ति के पास जाता हूँ जिसे मैं महापुरुष या महान स्त्री या संत आदि समझता हूँ और वह मुझसे जैसा कहे वैसे वैसा मैं यथावत करता हूँ, जैसे कोई बंदर नकल करता है, जैसे कोई ग्रामोफोन बार बार दोहराता है। ऐसा करने पर ऊपरी तौर पर मुझे कोई कठिनाई नहीं रह जाती, क्योंकि मैं सम्मोहित सी अवस्था में होता हूँ। लेकिन अचेतन तल पर अपने भीतर की गहराइयों में आखिरकार इनका विस्फोट सुनिश्चित ही है। भले ही मैं आशा करता रहूँ कि ऐसा कभी ना होगा। देखिए, मन कोई आश्रय, कोई शरण चाहता है, कोई ऐसी वस्तु जिसका सहारा वह ले सके, कोई विश्वास, कोई दिव्यात्मा, गुरु, कोई दार्शनिक सिद्धांत, कोई गतिविधि, कोई राजनीतिक विचार, कोई धार्मिक सिद्धांत इत्यादि। किसी भी तरह का विघ्न सामने आते ही यह उनकी शरण में जाना या ऐसे ही किसी सहारे को पकड़े रहना चाहता है। परंतु मन के अशांत होने की समस्या क्या है? विघ्न आने पर, अशांत होने पर ही अवलोकन और जांच पड़ताल करते हुए मन समस्या को समझ पाएगा।
एक महिला पूछती है, क्या बखेड़ों से घबराए हुए मन के लिए समझ पाना संभव है? ऐसा मन जो अशांत है और जो उस अशांति से भागने की चेष्टा कर रहा है, उसके लिए समझना कभी संभव नहीं होगा। पर वह मन जो अशांत है और जानता है कि वह अशांत है और जो धैर्यपूर्वक इस अशांति के कारणों की छानबीन करने लगता है, बिना स्पष्टीकरण का सहारा लेते हुए, बिना कोई निंदा किए उनकी जांच करता है, अवश्य समझ पाता है। परंतु जो मन कहता है मैं अशांत हूँ, मैं अशांत होना नहीं चाहता, इसलिए मैं अशांत ना होने के लिए ध्यान करूँगा, ऐसा मन अवश्य ही सतही है, मूढ़ है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा और अच्छा भी लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। And finally thank you for your valuable time.